कई साल पहले एक घर में रगु नाम का लड़का रहता था एक बार रगु के पिता कैहकर वहां से चला गया उस दिन रात को एक चोरों का गुंप आकर एक घर के आगे रखे ट्राक्टर को चुरा लिए अगले दिन भी वो चोरों का गुंप रात को आकर दूसरे घर से एक और ट्राक्टर चुरा लिए इस तरह ट्राक्टर का ज़्यादा चोरी होनी की वज़े से गाम वालों में सारे बड़े मिलकर पुलिस टेशन जाकर कंप्लेंट दिये बाप रे हर दिन ये ट्राक्टर कम्प्रेंटी क्या है रे बहुत हो गया ठीक है ठीक है जब मिलेगा बताता हूँ अब जाओ यहाँ से गाम वाले ट्राक्टर खोर रहे है यूँ सोचकर बहुत डरे हुए थे एक दिन रात को रगु के पिता बिना सोए इधर उदर घूम रहे थे क्या हुआ पापा नीद नहीं आ रही क्या नीद केसे आएगे रे कब कौन सा चोर आकर हमारे ट्राक्टर को चुरा ले जाएगा यह सोचकर डर लग रहा है अरे मैं देख लूँगा ना पापा आप आराम से जाकर सो जाएए कहकर पिता को भेजा लेकिन रगु कुछी देर में सो गया अगले दिन सुबा उठकर देखा तो ट्राक्टर नहीं दिखने से अरे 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 मेरे ट्राक्टर चुरी हो गया है यूँ कहते हुए बगल में ही सो रहे बेटे रगु को वो एक दे मारा क्या पापा यूँ मार रहे हो अच्छी निंद को क्यों डिस्टेप कर रहे हो अब क्या हुआ क्या हुआ पूछ रहे कमीने तुछ पर विश्वास करके मैंने होश्यरी नहीं रखी ट्राक्टर के खातिर तो मेरी ही मत मारी गई चोरों ने ट्राक्टर को चुरा लिया है रहे अब पैसे कैसे कमाए हमारी पूरी कमाई उस ट्राक्टर पर आधरीत है यूँ दुखी होने लगा रगु को वो बाते सुनकर बहुत दुख हुआ रगु तब मन में किसी भी तरह पापा के ट्राक्टर को धूंड कर वापस लाना होगा सोच कर उस रात पेट पर बैट कर देखने लगा इतने में चोरों का गुंप एक घर के आगे रखे ट्राक्टर को चुरा कर जा रहे थे तो रगू उनके पीछे जाने लगा वैसे वो सारे एक गुफा में गए रगू वो गुफा में जाकर देखा तो वहाँ इतने सारे ट्राक्टर देखकर दंग रहे गया बाप रे चोर कहीं के सारे ट्राक्टर यही है तो यहाँ चुपा कर रखते हो रुको अभी तुम लोगों को सबक सिखाता हूँ सोचकर वो चोर क्या बात कर रहे है यूँ ध्यान से सुनने लगा रे आज सारे चुराई ट्राक्टर को उस लारी में चड़ाते रहो कुछ दिर में ड्रेवर आएगा ड्रेवर क्यों मुझे ड्रेविंग आती है ना बे वकूफ मुझे भी ड्रेविंग आती है लेकिन जिसका जो काम है वो ही करना चाहिए उसे हमारे बिग बोस ने बेजा है जो रास्ते से जाना है उसको अच्छी तरह से पता है तब ही रगु को एक आइडिया मिला रगु तब चोर का नायक के पास जाकर मैं आ गया हूँ बोस बीजे है सब तयार है सब तयार है लेकिन पैसे बोस ने सबको वहाँ आँखों पर पट्टी बांद कर लाने को कहा है वहाँ पहुंचने के बाद वे एक एक को पैसा दे देंगे तब रगु उन सारे चोर के आँखों पर पट्टी बांद कर प्राक्टिर्स को लौरी में छड़वा कर पुलिस टेशन ले जाकर वहाँ सब बताया पुलिस तुरंत उन लोगों को जेल में डाल दिये इस तरह रगु ने उस गाउं की समस्या का हल निकाला सिंबापुरी नाम के गाउं में उस साल फसल अच्छे से उगी कल किसान फसल तयार करके घर लाने की सोच रहे थे कि उसी रात उनके फसल पर एक बड़ा सा जाइंट रैट ने हमला कर दिया सारा फसल को सर्वनाश कर दिया वो देखकर गाउं वाले इसे किसी ही तरा पकडना होगा कोई तो रास्ता निकाली है वैसे इतरे बड़े चुहे को हम कैसे पकड़ पाएंगे कहा से मुम्किन होगा यूं सोच रहे थे कि सर्पंच महां आकर सोचने पर हमें कोई न कोई उपाई जरूर मिलेगा हमारे गाव में वैसे रोष्णी है न वो लड़की ने आर्चरी सीका हुआ है कई मेरल्स पी जीते हैं सुनाएं वो किसी भी लक्षे को मारने से चुकती नहीं है और वो हमारा एक आरमपिक डॉक्टर है उसे बेहोशी का इंजेक्शन रेडी करने के लिए कहो वो इंजेक्शन को बान पर बान कर रोष्णी को वार करने के लिए कहेंगे तो वो चुहाग गिर जाएगा उसके बाद उस चुहे को हम कहीं भी ले जा सकते है सरपंजी जो आप कह रहे हैं वो तो सही है लेकिन उसके लिए वो चोटा से injection को लेकर अपने बान को बांध कर उसे माने की कोशिश करने तयार खड़ी थी सब इंतिजार कर रहे थे तभी वो बड़ा सा giant rat आया उसे देखते ही गामाले रोश्णी मारो उसे बान मारो मारो चिलाने लगे रोश्णी तब बान से उस giant rat को मारी वो injection उसे चुबा और वो इधर उधर भागने लगा लोग ना जाने कब वो उन पर गिरेगा सोचकर यहां वहां घबराते हुए दोड़ने लगे हाई राम अब इसे हमें चुटकार मिला अब हम क्या करें कह रहे थे कि सरपन चाकर सरपन जी मुझे अनुमती दीजिए मैं कोशिश करती हूँ कहकर एक बड़े giant JCB को मंगवा कर giant rat को उठा कर ट्रॉली पर रखे रोश्णी ट्रॉली लॉरी चला कर मैं इसे जूवालों को सोब कराती हूँ कहकर लही जा रही थी कि बेहोश चुए को अच्छानक होश आ गया और लगे ताले को तोड़ दिया और भाग निकला सोच रहे थे कि रोश्णी वहां से जंगल गई वहाँ एक स्वामी जी से मिलकर अपने गाम पर आई परिशानी के बारे में बताई स्वामी जी उसे बड़ा जाइंट गोल्डन रैट दिये रोश्णी ये लो ये जाइंट गोल्ड रैट को ले जाओ वो जब जाइंट रैट हमला करेगा तो ये उसे भगा देगी रोश्णी गोल्डन जाइंट रैट लेकर गाम आई अरे ये क्या रोश्णी बड़े से गोल्ड रैट को लेकर आई है ये तो बहुत अच्चा है ये कहां से मिला कहे तो रोश्णी ने उन्हें सब बताया हमें अब धर नहीं है जब जायंट रैट आएगा हम उसे भगा सकते हैं कहकर सब को हिम्मत दिलाई कि तबी वो जायंट रैट फिर से इन पर हमला करने आ गया बस फिर ये गोल्ड रैट उस पर हमला की इस जायंट गोल्ड रैट को देखकर वो मामुली चुवा वाँसे भाग निकला तब गाम वाले बहुत खुश हुए आज रोष्णी नहीं होती तो पता नहीं हमारा फसल का क्या होता वो अपनी आर्चरी से और बड़े ऐसे हिम्मत से हमारे फसल को बचाई पहले तो मैं लड़कियों की माता पिता से बैस करता था कि लड़कियों को ऐसे खेल में क्यों डालना चाहिए आज इस लड़की ने सावित कर दिया कि लड़किया कुछ कम नहीं है थैंक यो रोष्णी रोष्णी ये सुनकर बहुत खुश हुई उसके माता पिता भी बहुत खुश हुए वो भोनगिर नाम का गाउँ था उस गाउँ में इश्वर प्रणोय नाम के दो दोस हुआ करते थे वो बचपन से ही बहुत बदमास मिजाज के लड़के थे एक बार प्रणोय अरे बहुत दिन हो गया रे हमें टूर जाके क्या हम कहीं पे घूमने जाएं हा रे बहुत दिन होगे कल हम नलंदा फोट जाएंगे कहकर अगले दिन वो दोनों गाड़ी में निकले वैसे कुछ दूर जाने के बाद उसके बचपन का स्कूल फ्रेंड एक दिखने से हे असोक कैसा है ठीक हूँ रे लगता है दो छिचो रे निकले कहीं घूमने हा रे नलंदा फोट को जा रहे क्या नलंदा फोट जा रहे हो अरे भाई वो यहां से 2000 किलोमेटर की दूरी पे वहाँ गाड़ी में जाओगे क्या हुआ वो 2000 किलोमेटर की दूरी पे पर मैप में तो नजदिक दिखा रहा है अरे मैप्स में चाइना भी नजदिक दिखता है तो क्या तुम चाइना चले जाओगे जा मेरे भाई जा चाइना क्या हम कहीं पर भी जा सकते हैं जरुरत पड़े तो उन चाइना वालों से युद्ध करके भी आ जाएंगे कहकर वो निकल गे वैसे कुछ दूर जाने के बाद अचानक उसका तायर पंचर हो गया अरे इसे अभी पंचर होना था क्या वो दोनों एक पंचर शॉप में गये वहाँ पंचर शॉप वाले से इश्वर भाईया तायर पंचर हुआ है जल्दी उसके बारे में जाके देखो ताइम लगेगा भाई बहुत अर्जंट है भाई हमारे पास बिल्कुल टाइम ही नहीं है ये देखो भाई तुम लोग कोई युद्ध करने के लिए नहीं जा रहे हो गवराओ मत जाके उस कोने में बैठ जाओ बना के देदूगा वैसे वो दोनों किसी कोने में बैठे तो उन्हें एक जैंट टा मुझे दिन याद आगए रे मुझे ये टायर के साथ खेलने को मन कर रहे मुझे भी मन कर रहे तो फिर मैं जाके उस तायर में बैठता हूं तू तायर को धक्का मार इस वर टायर के अंदर जाके बैठ गया प्रणोई टायर को आगे के और धकेलना शुरू कर दिया अरे मज़ा आ गया और धकेल और ज्यादा धकेल फास्ट फास्ट प्रणोई और तेज टायर को धकेलने लगा उतने में प्रणोई को फोन आया अरे ये ही टाइम पे फोन आना था क्या कहकर रुक के फोन उठाया उतने में वो टायर आगे तेजी से निकल गया अरे प्रणोई जल्दी आरे क्यों वहाँ पे रुक गया ओ माई गॉड कहकर टायर के पीछे भागने लगा उस टायर को प्रणोई बहुत कंट्रोल करने की कोशिश करने पर भी वो टायर वैसे एक जैंशन के और जाने लगा ट्राफिक पुलिस इतने बड़े टायर को आते हुए देखकर बापरे ये क्या ये मेरे तरफ आ रहा है कहकर ट्राफिक पुलिस भागने लगा लेकिन वो टायर तेजी से आके उस ट्राफिक पुलिस को टकराया बात खतम ट्राफिक पुलिस हवा में उड़ते हुए नीचे गिरा बापरे मर गया रहे मैं कहकर चिल्लाने लगा वो टायर वैसे ही आगे बढ़ते हुए आटो, कार के उपर चड़ कर उन्हें पापड बना कर सब बरबात कर दिया पुलिस तब आकर क्यों रहे पब्लिक प्रापर्टी को नुकसान पहुंचाओगे कहकर उन दोनों को खूप पीटे